तो कैसे होगा आने वाले समय में बीजेपी के सपनों का हरियाणा, ये कुछ ही देर बाद साफ हो जाएगा, क्योंकि सभी की निगाहें टिकी हुई है बीजेपी के इस मैनिफेस्टो में, जिसका नाम दिया गया है म्हारे सपनों का हरियाणा 2019 से 24, यानी कि पांच साल तक एक बार फिर से अगर हरियाणा में बीजेपी की सरकार बनती है तो ये वो वायदे होंगे, ये वो दावे होंगे जिनको लेकर बीजेपी आने वाले पांच साल में काम कर पाएगी। पिचहत्तर पार, 75 प्लस का नारा, ये नारा अमित शाह ने दिया और दिल्ली में ये नारा जब दिया गया उसके बाद लगातार तमाम मंचों से बीजेपी के तमाम नेता ये कहते नजर आए कि अब की बार पिचहत्तर पार होकर ही रहेगा। तैयारियां पूरी है बीजेपी की इस चुनाव में और ये चुनाव की घोषणा से पहले ही देखा जा चुका था, क्योंकि मुख्यमंत्री हर मंच से अपनी तैयारी के साथ आते थे और अपने विरोधियों को भी निशाने पर लेते थे, हर सवाल का जवाब विरोधियों का देते थे और पलटवार भी करते थे और ये अब भी वो कर रहे हैं। एक तरफ जहां रणनीति अपनाई है बीजेपी ने विपक्ष का घर खाली करने का, उसके लेकर उसको लेकर भी लगातार कोशिशें की जा रही है और अब भी बीजेपी में कई विपक्षी दलों के नेता भी आ रहे हैं, तो वहीं इस मैनिफेस्टो को लेकर भी कई तरह का जिक्र कई मंचों से मुख्यमंत्री कर चुके हैं और बता चुके हैं कि वो अब किस बात को लेकर फोकस करने वाले हैं, केंद्रित रहेगा ये मैनिफेस्टो किस बात को लेकर, इसका जिक्र वो कर चुके हैं। हालांकि उन्होंने सीधे तौर पर तो कुछ नहीं कहा, लेकिन जिस तरह से she factor की बात करते हैं, एस एच ई, ये सिक्योरिटी, हेल्थ और एजुकेशन से लेकर है, इससे संबंधित है। और बीएसपी की बात करते थे, यानी कि बिजली, सड़क, पानी की मुख्यमंत्री बात करते थे, वो कहते थे कि पुरानी बात हो चली है, अब जो मुद्दे हैं वो ये नए मुद्दे हैं और हम खुद लेकर आ रहे हैं और उनको खुद हम हल करेंगे और लोगों की सामाजिक सुरक्षा का ख्याल हम रखेंगे, हम बात करेंगे लोगों की स्वास्थ्य की, हम बात करेंगे शिक्षा की गुणवत्ता की और उसके आधार पर ही आगे बढ़ते जाएंगे। ढांचागत विकास की बात यहां पर की जाएगी, जरूर युवा वर्ग के लिए कुछ ना कुछ होगा, महिला वर्ग के लिए होगा, किसानों पर भी केंद्रित ये मैनिफेस्टो होगा। इसके अलावा ये भी आपको जानकारी दे दें कि इस मैनिफेस्टो की खासियत ये भी रहेगी कि सभी वर्गों का ध्यान रखने का दावा मैनिफेस्टो के चेयरमैन यानी कि BJP Manifesto के चेयरमैन ओपी धनखड़ ने किया है। यानी कि सब कुछ निर्भर करता है इस मैनिफेस्टो पर कि आने वाले समय में बीजेपी किस तरह से काम करेगी अगर वो सत्ता में फिर से आ जाती है। हालांकि इससे पहले कांग्रेस और इनेलो भी बड़े-बड़े दावे वायदे अपने मैनिफेस्टो के जरिए कर चुके हैं और यहां पर अब बीजेपी के सामने चुनौती है कि किस तरह से अलग दिखाया जाए। ये भी साफ है कि पहले से ही तैयारियां तो कर ली गई थी, कुछ सुझाव को शामिल कर लिया गया था, लगभग 2000 के करीब सुझाव यहां पर रखे गए थे पहले, फिर उसमें से 200 निकाले गए, 1,70,000 लोगों ने अपनी तरफ से सुझाव दिए थे और जो 200 सुझाव हैं ये लोगों के सुझाव हैं, ये आम जन के सुझाव हैं, उनको इस मैनिफेस्टो में सम्मिलित करने की भी बात ओपी धनखड़ ने कही है कि ये 200 सुझाव हमने रखे हैं लोगों के, और ये लोगों की बात है, लोगों का मैनिफेस्टो है, इससे पार्टी का क्या लेना देना, पार्टी तो सिर्फ लोगों के लिए काम करने आई है और हम लोगों के काम जरूर करेंगे और एक सपनों का हरियाणा जो देखा गया है उसको साकार करने के ही दम लेंगे। ये भी ओपी धनखड़ ने कहा, जो कि कृषि मंत्री भी हैं और मैनिफेस्टो कमेटी के अध्यक्ष भी है। सुभाष बराला से भी खास बातचीत की है Khabrain Abhi Tak ने। उन्होंने भी दावा किया कि विपक्षियों ने सिर्फ आरोप लगाए, इसके अलावा कुछ नहीं लगाया। उन्होंने काम किया होता तो वो सत्ता में 2014 में आ जाते, हम नहीं आते, और अब की बार एक बार फिर से बीजेपी सरकार बनाएगी। तो क्या कुछ खास रहने वाला है ये आपको जानकारी ग्राफिक के जरिए भी दे रहे हैं। अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग के लिए भी कुछ ना कुछ इस मैनिफेस्टो में होगा, जिसे हमारे सपनों का हरियाणा नाम दिया गया है। बीजेपी के सपनों का हरियाणा इससे कहे या हरियाणा वासियों का सपना कहे, ये दोनों बातें बीजेपी कहते नजर आती है कि एक ही है। और अपराध पर शिकंजा कसा जाए, क्योंकि ये मुद्दा विपक्ष उठाता रहा है, लेकिन बीजेपी कहती है कि पहले से ज्यादा बेहतर कानून व्यवस्था हरियाणा में हुई है, लेकिन ये विपक्ष को दिखाई नहीं देता है। पारदर्शिता से नौकरियां दी गई है, ये बड़ा मुद्दा बीजेपी उठाती है और कहती है कि पर्ची खर्ची का खेल खत्म हो चुका है, अब पर्ची खर्ची नहीं चलती है, मुख्यमंत्री कहते हैं। और ये नारा जब दिया गया तो सीधा जो पिछली सरकार थी कांग्रेस की, उस पर निशाना साधा गया था कि पहले पर्ची खर्ची चलती थी, लोगों को जो नौकरियां मिलती थी कथित तौर पर वो पैसे देकर मिलती थी, लेकिन बीजेपी सरकार में ये सब नहीं होता है और अब लोगों को साफ तरीके से पारदर्शिता से नौकरियां और रोजगार मिल पा रहे हैं और लोग काफी खुश हैं, युवा खुश हैं। उनहत्तर हजार से ज्यादा नौकरियां देने का दावा बीजेपी ने किया है इन पांच सालों में। और रोजगार की बात की है कि लाखों रोजगार बीजेपी ने मुहैया करवाए हैं हरियाणा वासियों को, लेकिन ये 21 तारीख को वोटिंग और 24 तारीख के नतीजे बताएंगे कि जो दावे हैं उस पर कितना भरोसा आम जनता या आम लोग या युवा वर्ग या महिला वर्ग या तमाम वर्ग करते हैं, क्योंकि 24 अक्टूबर ही वही तारीख है जिस दिन नतीजे हरियाणा विधानसभा के चुनाव के आने हैं और उससे पहले मैनिफेस्टो कितना प्रभावित करेगा हरियाणा वासियों को, क्या इससे और बल मिलेगा 75 पार के नारे को, ये भी देखने वाली बात होगी। इसलिए हमारी निगाहें टिकी हुई है। ठीक कुछ देर बाद 10 बजे से 10:30 बजे का समय था कि इस बीच बीजेपी अपना मैनिफेस्टो सबके सामने रखेगी, लेकिन कुछ देरी जरूर हो रही है और कुछ ही पलों का इंतजार है। उसके बाद ये जो घोषणा पत्र है, ये संकल्प पत्र है बीजेपी का, ये सब आपके सामने होगा और पल पल की अपडेट Khabrain Abhi Tak आप तक पहुंचाता रहेगा और आप भी हमारे साथ बने रहिएगा।